दोस्तो ये जो मसीर ने इनको खडने से पहले आपको किन-किन बातों को ध्यान रखना है वो थोड़ा कुछ बात बताऊंगा दोस्तो इनको खडने से पहले आपको जयनकारी होना बहुत जुरूरी है नहीं तो खरीद के आपको बहुत बड़ा नुकसान भी हो सकता है दोस्त तो क्योंकि इस तरह को मसीने नए-नए होते हैं तो इसको ऐपरेट करना, रिपیर करना इनको किसी दोकान में तो आप अपने साथ कुछ से लेके जा, कुछ धान वगारा लेकर जाओ जैसे अगर धान का मशिन खरीद रहे हो तो धान कुछ लेके जाओ अपने साथ 10-15 कजी इस तरह से और अगर खुलोर मिल खरीद रहो गिरेंडर वाले दर्रय वर पिसाई के लिए तो आप मक्का वगेरा जो दर्रय करना है वो लेके जाओ अपने साथ इस तरह से अगर आप इ क्योंकि उहां लेके अगर आप चेक करोगे क्या क्या पार्ट मिसिंग है वो डलवा लोगे तो अगर बीना चेक किये हुए लेके आओगे भर और इसाई उसाई कुटाई उटाई करोगे तो आप उसने ठिक से उटाई यरण पिसाई कर सकते हो तो इस तरह से बहुत सारे पहले आपको दुकान में ही जाके चेक करवाना है दुकानदार से उसके बाद ही खरजना है और खरजने पहले दुकान में जाके इनके जो पार्ट होता है जैसे जाली हुआ, साप्ट हुआ, वेरिंग इस सब के अंदर का जो पार्ट हुआ, जो घरसन करता है, जो रोटेट करता है वो पार्ट उनको जरूर पूछना है दुस्तो जो पार्ट घरसन करता है, रोटेट कर चाहिए दोस्तों अंट गो जाएगा तो आपको बोड़ी जहलने पड़ जाएगा कि यूज वह पाट आपको सामने मिलेगा नहीं तो फिर डुपार करको दुबरह इसको चला ही नहीं सकते हो इसलिए खरदीने फिर सप्राइबें जो पार्ट इसमें के अंदर का साफ्ष होत एक सेट्लन के लाएंगे और लाइंगे और आपको सेल कर देंगे तो ऊस टाइम से,- देना मद दूस्तो क्योंकि उसे दुकान से खरदोगा और फंस जाओगे क्योंकि उनके पास इस्ट्रापाट नहीं होता है तो फिर बाद में आ जाओगे 15-20 दिन बाद जाओगे महिनों दिन बाद जाओगे तो इसके पास कुछ भी इस्ट्रापाट नहीं रहेगा तो आप तरह के राइस मील या फुलोर मील अगर ख़रीद रहे हो तो औफ-लाइन खरिदने का परियास करना दूस्तो क्योंकि उल्लाइन में बस एक सेट आपको भेज दिया जाएगा और अगर उल्लाइन में यह होता है कि प्रिमेंट आपसे पहले ले लिया जाएगा उसके बाद प्रिमेंट कुछ क्वेशा ही दोगे लेकिन फंसे रहोगे तो इस तरह के जो मिशिंग पाट अगर चला आए हो तो इसलिए उल्लाइन ज्यदा कारबार करने से बचना चाहिए इस तरह के राइशनी मशीनों के जो पाठ होते हैं उन्हें